सूखे मसालों से बना हुआ यह चिकन इतना जादा गला हुआ और इतना जादा टेस्टी कि अगर आप इसको खाएंगे तो इस रेसिपी को बार-बार बनाएंगे यह चिकन की रेसिपी जो है आप एंड तक देखना क्योंकि आज आप इसे बनाएंगे जिरूर तो वीडियो करें तो डावे वाली चिकन करी बनाने के लिए हमने या पे लिए पांच बड़ी प्याज जिनको जो है फाइन हम लोग ने चौप कर लिया है तीन बड़े टमाटर जिनको हम लोग ने बारीक काट लिया है दस से बारह लेसन के पीसे जिनको हमने बारीक काट लिया है अदर यहां पर जो है और हैंand bla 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 घ्रा Любach colo जो है और यहां पर जो है मैं एक किलो चिकन का इस्तिमाल कर रहाँ है तो सबसे पहले हम खड़े मसालों को गरम तेल के अंदर आड़ कर देते हैं और इसको एक बार बहुत ही तरीके से आपको मिक्स करना है उसके बाद जो है हम सबसे पहले आड़ करेंगे अदरक को क्योंकि अदरक पकने में थोड़ा सा जादा टाइम लेती है तो आप इसे सबसे पहले पका हीएगा उसके बाद जो है आप बाद में अप लोग लेशन को ढ़़ कर देंगे जो हमारी हरिमिष्ट है हम उसको भी आड़ कर देंगे और जैसी आप इसको आड़ कर दो कहां पर तोड़ा सा महनत का काम आ जाता है आपको जह प्यास को गोल्डन ब्राउन कनने तक पकाना है और प्यास को golden brown करने में लग जाएंगे कम से कम 10 से 12 मिनिट, देखो कुछ इस तरीके से, जब प्यास थोड़ी सी कम हो golden brown, तब आप अपने एक हाथ भर के धनिया, बिल्कुल हाथ भर के कोई table का measurement नहीं होता है इसमें, क्योंकि धाबे वाली chicken करी है, तो इसके अंदर हम लोग जैसे आप इसको लगवक एक से दो मिनिट के लिए पकालो, उसके बाद आप इसके अंदर टोमाटोस को आट कर देना, तो आप देख सकतो हो, मैंने हर चीज यहां पर बारीक काटी ही, क्योंकि यह ब्लेंडर में आपको नहीं पीसनी है, वनना अपको धाबे वाले टेस्ट आपको जो है एक दम बारीक करने, ज्यादा बड़ा काटे तो गलने में टाइम लेगा और फिर मजा नहीं आएगा आपको तो इसको जो है पूरा मॉइस्चर निकालना है, टोमाटोस का टोमाटोस को अच्छी तरीकी से गलाना है, उसके बाद जो है अपनी नेक्स टेप प लालो उसके बाद जो है आप अपने चिकन के पीसिस को बेड़ कर देना यहां पर जो कॉंटिटी चिकन की वह है एक कीजी और इसको जो हम लोग ने आट कर दिया है कडाई के अंदर और आप जो है इसको अच्छी तरीकी से मिक्स कर लीजिए और यहां पर जो है मैं आपको प्रॉपर मेशरमेंट दे देता हूँ यहां पर लाल में इस पाउडर जो है दो चम्मच है धनिया पाउडर जो है यहां पर मैंने तीन चम्मच लिया हुआ है तो आप जो है इसको आट कर दीजेगा उसी के साथ जो है नमक नमक जो है यहां पर अनुसार बिल्कुल रख सकते हैं नमक को और मैंने स्टार्टिंग में थोड़ा सा प्यास भूनते टाइम जो है अड़ कर दिया था तकि प्यास को जित्ता भी मॉइस्टर हो जल से जल निकल जाए अभी हम लोग ने चिकन मसाला जो है अड़ नहीं किया है उसको जो हम लोग अड़ कर देंगे उसको जो आपको अच्छी तरीकी से फेट लेना है ताकि कोई लंच ना रहे है आपको इसको मिक्स करना है फिर दुबारा से कवर करना है मिक्स करना है कवर करना है और यह तब तक करना है आपको जब तक आपका चिकन जो है अच्छी तरीके से पक नहीं जाता और आप जो है ऐसा करते रहोगे और जब आपको चिकन पक जाए उसके बाद आपको ढखकन लगाना है इसका और इसकी जो है बंड कर देनी और इसको बस रेश्ट करने देना है और अगर आप ऐसा करोगे तो आपका जो चिकन है वो कुछ इस तरीके का दिखेगा ये देखो आप कितना भैतरीन लग रहा है चिकन बहुती अच्छी तरीक से गल चुका है जो मसाला है वो पीसिस के अंदर तक जा चुका ग्रेवी जो है वो सारा जूसिस जो है चिकन का जोरी तो यह जो है धाबे वाली चिकन के करी के रेशीपी अगर आप घर पर बनाओ गे आज संडय की तस इसन अपने फ्रेंड्स न्फैमिली के साथ इंजोई गरो बैचलर हो तो अच्छीपी के झाल झाल झाल